मैं आपको Levipil 500 टैबलेट के बारे में कुछ बातें बताऊंगा। मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। Levipil 500 tablet Sun pharmaceutical industries limited द्वारा बनाई गई है और इसकी एमआरपी 216 है। इस दवा में लेवेतिरसेटम 500 मिलीग्राम है। Levipil 500 टैबलेट एक मिर्गी रोधी दवा है जिसका उपयोग मिर्गी में दौरे, फिट्स के इलाज के लिए किया जाता है। जब तक आप इसे लेते रहेंगे तब तक ये दौरे को रोकने में मदद करता है। Levipil 500 टैबलेट एंटीकॉन्वल्सेंट या Anti epileptics नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। यह मस्तिष्क में विद्युत संकेतों को धीमा करके काम करता है जो दौरे का कारण बनते हैं। इस दवा का उपयोग विभिन्न प्रकार के दौरे मायोक्लोनिक, आंशिक शुरुआत और प्राथमिक सामान्यीकृत टॉनिक क्लोनिक या ग्रैंड माल को नियंत्रित करने के लिए किया जा सकता है। ये भ्रम, अनियंत्रित झटके, जागरूकता की हानि और भय या चिंता जैसे लक्षणों को कम करने में भी मदद कर सकता है। दवा आपको कुछ ऐसी गतिविधियां करने की अनुमति दे सकती है जिन्हें आपको अन्यथा करने से मना किया जाएगा या करने से डरेंगे, जैसे तैराकी और ड्राइविंग। इस दवा को काम करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं, क्योंकि खुराक धीरे धीरे बढ़ानी पड़ती है और इस दौरान भी आपको दौरे पड़ सकते हैं। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं और कोई दौरा नहीं पड़ रहा है तो भी आपको इसे लेना जारी रखना चाहिए। खुराक की कमी से दौरा पड़ सकता है। जब तक आपका डॉक्टर आपको सलाह न दे तब तक इस दवा का उपयोग बंद न करें। इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभावों में चक्कर आना, सिरदर्द, संक्रमण, जलन, नाक बंद, बंद नाक, नींद आना, व्यवहार में बदलाव, आक्रामक व्यवहार और भूख में कमी शामिल हैं। पहले कुछ हफ्तों के दौरान दुष्प्रभाव अधिक आम होते हैं और जैसे जैसे आपका शरीर दवा का आदी हो जाता है, आमतौर पर कम हो जाते हैं। इनमें से अधिकांश दुष्प्रभावों के लिए चिकित्सा देखभाल की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन उनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। इस दवा से इलाज करा रहे बहुत कम लोगों के मन में खुद को नुकसान पहुंचाने या मारने के विचार आए हैं। यदि आपका मूड खराब हो जाए तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।